जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 7 भाग्यशाली राशियों का राशिफल बताने जा रहे हैं, जिनको इन 4 महीनों में बहुत ही श्रेष्ठ संतान सुख के साथ साथ पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं। इन महीनों में 7 भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिन पर भगवान शिव की विशेष कृपा दृष्टि होने वाली है, उनको पुत्र संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त हो रहा है। दोस्तों, ये 4 महीने बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाले हैं, क्योंकि इन 4 महीनों में देखिए sawan mas भी आता है, जो भगवान शंकर का प्रिय मास माना जाता है। दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु सृष्टि का संचालन करते हैं और हर साल आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष के एकादशी से भगवान विष्णु 4 मास तक विश्राम करते हैं। भगवान विष्णु के विश्राम करने से सृष्टि का संचालन भगवान शिव शंकर करते हैं। भगवान विष्णु कार्तिक माह में शुक्ल पक्ष के एकादशी तिथि के दिन जागते हैं और इस दौरान भगवान शिव को समर्पित पावन माह सावन भी आता है और सावन माह में भगवान शिव की विशेष पूजा की जाती है। इन 4 महीनों के समय को देखिए चतुर्मास भी कहा जाता है। भगवान शिव अपने भक्तों से बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ राशियों पर भगवान शिव की विशेष कृपा दृष्टि रहने वाली है और रहती है। पुत्र संतान, धन प्राप्ति ये राशियों को निश्चित ही होगी। आगामी 4 महीने इनके लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाले हैं। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इन 7 भाग्यशाली राशियों को 2022 से 2023 तक संतान सुख के और पुत्र प्राप्ति के बहुत ही श्रेष्ठ योग बन रहे हैं। ये 7 भाग्यशाली राशियों को पुत्र प्राप्ति के श्रेष्ठ प्रबल योग बना रहे हैं भगवान शंकर की कृपा से, और 9 भाग्यशाली राशियों को संतान प्राप्ति के बहुत ही श्रेष्ठ योग बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों, आपको sawan mas में भगवान शंकर की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए आपको इन 4 महीनों में सोमवार के सोमवार तो आपको पूजन करना ही है और सावन के महीने में आपको शिवलिंग का जलाभिषेक करना है और साथ ही अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए आपको हर सोमवार के दिन 7 या फिर 11 या फिर 5 की संख्या में बेलपत्र ओम नमः शिवाय कहते हुए या ओम नमः शिवाय लिखकर भगवान शंकर को अवश्य अर्पित करने हैं, जिससे कि आपकी मनोकामना अति शीघ्र पूरी हो सके। सबसे पहले दोस्तों, हम आपको देखिए राशियों की जानकारी दे रहे हैं, जिसमें सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, मकर और कुंभ। इन राशि वालों पर विशेष रूप से भगवान शंकर की मेहरबान रहेंगे। इन राशि के जातकों को शिव की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए चातुर्मास में रोजाना नियमित रूप से शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए। सभी राशियों के जातक शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं। शिव चालीसा का पाठ करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और इसके साथ आप ओम नमः शिवाय का भी जाप कर सकते हैं। शिव जी का जलाभिषेक अवश्य करें। और साथ ही आपको देखिए बेल पत्र अवश्य चढ़ाने हैं, जिससे कि आपकी पुत्र प्राप्ति की जो मनोकामना है वो पूरी हो सके। दोस्तों ये जो आगामी चार महीने हैं बहुत ही श्रेष्ठ पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं। इसमें भगवान शंकर का पूजन आप अवश्य ही करें। और साथ ही देखिए जो हमने राशिफल बताया है वो ज्योतिष के अनुसार है। जन्म की राशि पर इनका जो 99% फलित होता है और प्रचलित नाम पर भी 90% इसका फलित होता है। तो आप अपने जन्म की राशि से या फिर अपने प्रचलित नाम से भी अपना राशिफल अवश्य ही देखें। अगर पति पत्नी दोनों की राशियों में पुत्र प्राप्ति योग आ रहा है तो निश्चित ही उनको पुत्र की प्राप्ति होगी। अगर एक की राशि में नहीं आ रहा तो आप उपाय अवश्य ही करें। और देखिए पुत्र प्राप्ति के लिए अपने पति की राशि अवश्य देखें। अगर उसकी राशि में पुत्र प्राप्ति योग आ रहा है तो निश्चित ही आपको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। और साथ ही आप समदिन समतिथि का प्रयोग करें और भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।